इमानदारी की सबसे सफेद कमीज पहनने का दावा करने वाले अर्विंद केजरिवाल और आम आदमी पार्टी के तथाकतित इमानदारी का एक और प्रमाण आज पूरे देश की मीडिया के सामने फिर से एक बार सामने आ चुका है। ये है वो इमानदारी का प्रत्यक्ष प्रमाण जो अर्विंद केजरिवाल दावा करते हैं अपने पार्टी की ओर से कि वो सबसे इमानदार हैं उनकी पार्टी सबसे ज्यादा इमानदार है। ये उसका प्रत्यक्ष प्रमान आज कहीं सारे मीडिया चैनल्स पर भी देखने मिला और अभी अभी ED के ओफिशल हैंडल से ये सारवजनिक भी की गई है जानकारी जो आप लोग दिखा रहें थे कि किस प्रकार से अरविंद केजरिवाल के सबसे खास आदमी सतेंदर जैन उन से दो करोड से ज्यादा का कैश और लगभग दो किलो सोना 133 गोल्ड कॉइंज बरामद हुए हैं ये उनकी इमानदारी का प्रत्यक्ष प्रमान है वैसे तो प्रत्यक्ष को प्रमान की आवशक्ता नहीं होती है पर उन्तु समझ में नहीं आता कि अरविंद केजरिवाल जी जो सबसे ज्यादा इमानदारी की कमीज पहनने का दावा करते हैं उनकी क्या ऐसी मजबूरी है कि आज तक वो दिल्ली के हेल्थ मिनिस्टर से बने हावालात मिनिस्टर उनके खास मित्र और खास व्यक्ती सतेंदर जैन का इस्तीफा नहीं ले पा रहे हैं वैसे तो आम आद दोनों ही जगे जहां पर उनकी सरकारे हैं वहां पर उनके हेल्थ मिनिस्टर हवालात मिनिस्टर बने हैं परन्तु एक हवालात मिनिस्टर के लिए ऐसी क्या हमदर्दी है इस देश के गद्दार के लिए और ये शबदावली खुद अर्विन केजरिवाल ने भरष्टाचा के लोग A, B, C, D कर रहे हैं A, B, C, D का मतलब है A for advertising B for भरपूर भरश्टाचार C for cover up of corruption and D for diversion, deviation and deflection जब से ये मामला हमारे सामने आया है और आपको याद होगा कि इसी मन्ज से हमारी वरिष्ट नेता केंद्रिय मंत्री स्मृती रानी जी ने 10 सवाल रखे थे अरविन केजरिवाल जी के सामने परन्तु उन 10 सवालों में से एक भी सवाल का जवाब देने में असक्षम है अरविन केजरिवाल जी और तब से लेकर आज तक केवल और केवल भटकाने का काम दिशा भ्रमित करने का काम अर्विन केजरिवाल और आम आदमी पार्टी कर रही है परंतु आज जब ये भरष्टाचार का प्रमान सामने आ चुका है तो आज अर्विन केजरिवाल जी का अभी-अभी कुछ देर पहले ट्वीट भी आया है कि जूट पे जूट जूट पे जूट जूट पे जूट भगवान हमारे साथ है वैसे तो ये कहा जा सकता है कि पंजाब और दिल्ली की जनता भगवान भरोसे है परंतु जिस बात को ये जूट बोल रहे हैं अर्विन केजरिवाल जी जो दस सवाल आदरिने स्मृती रानी जी ने पूछे थे आप से उन सवालों में मैं कुछ और सवाल भी पूछना चाहता हूँ और आप बताईए कि ये सच है या ये जूट है क्या ये 2019 का दिल्ली हाई कोट का ओरडर जिसमें पैरा नंबर 30 पर सतेंदर जैन को इंडाइट किया गया है दोशी पाया गया है और मैं पढ़ कर सुनाँगा आपको इस और में लिखा गया है फाइनिं है कोट की हाई कोट की The petitioners have themselves enclosed a copy of the order 24th May 2017 passed in respect of the Benamidar that is ADPL which Inter Alia notes that the cash was routed through accommodation entries in the garb of share capital premium in fact belonged to Mr. Satyendra Kumar Jain and it was at his direction that the entire transaction was orchestrated मतलब की जो प्रिंसिपल कमिशनर इंकम टैक्स की फाइनिंग थी कि ये उन दोनों व्यक्तियों के अंडिस्क्लोज इंकम नहीं थे बल्कि ये सतेंदर जैन का हवाला एंट्री था उसको उच्च नयाले ने दिल्ली हाइ कोट ने उसको सत्यापित किया उस पर मुहर लगाई 2019 में क्या ये कोट की फाइंडिंग जूट है क्या ये कोट की फाइंडिंग वेंडेटा पॉलिटिक्स है मेरा एक और सवाल जुड़ रहा है स्मिती रानी जी के उन दस सवालों की सूची में जिसका जवाब आज तक अरविन केजरिवाल देने की हिम्मत नहीं कर पाएं मेरा सवाल नमबर दो आज ये है क्या ये जो रिकवरीज हुई है आपके खास आदमी के घर से आपके खास आदमी के ठिकानों से क्या ये रिकवरीज भी जूट है क्या ये रिकवरीज जूट है मेरा तीसरा सवाल दस दिन की रिमांड कोट ने दी है E.D. को यदि आप कहते हैं कि ये विंडेटा है यह vindictive है, वैसे आपके पास और मेरे पास आधार कार्ड, पैन कार्ड होता है, अर्विन केजरिवाल और आम आदमी पार्टी के पास, पर्मनेंट विक्टम हुट कार्ड है, कभी कुछ हो जाए, एजनसी संग्यान ले, भरष्टाचारी को पकड़े, कोट से आदेश आ जाए तो तुरंत विक्टम हुट कार्ड निकाल देते हैं, तो आज मैं पूछना चाहता हूँ, आदरने अर्विन केजरिवाल जी से, कि क्या यह दिली हाई कोट का ओडर भी वेंडेटा पॉलिटिक्स है, जो रिमांड दी गई है दस दिन की ED को, कोट के द्वारा, क्या यह भी है क्या, क्या जो पिछले महीने अटैच्मेंट ओर आया था, सतेंदर जैन के एसेट्स का, 4.8 करोड का, जो आज भी कायम है, क्या वो वेंडेटा पॉलिटिक्स है, और अगर यह सारी चीजे वेंडेटा पॉलिटिक्स है, इतना समय आपके पास था, किसी कोट अफ लौ ने आपको राहत दी है, क्या आप किसी कोट अफ लौ में जाकर यह कह पाए, कि यह जो भी कारवाई हो रही है, हम तो बड़े इमानदार है जी, हमने तो कुछ नहीं किया जी, उल्टा ये हमें द्वेशपूर कारवाई में फसा रहे हैं, क्या ऐसा एक भी आदेश राहत देने क्या आपने 2019 का दिल्ली हाई कोट का आदेश पैरा नंबर 30 पढ़ने के बाद उनको क्लींचिट दी है, या इसे पढ़े बगएर उनको क्लींचिट दी है, जे इन डॉक्यूमेंट्स के आधार पर आप क्लींचिट देने की बात कर रहे हैं वैसे, आपने का है, आपने सारी फाइले मंगवाली, आपने सारे दस्तावेज देख लिए, एक बार आप वो दस्तावेज सारवजनिक पटल पर रख दीजिए, पता चल जाएगा कि किन डॉक्यूमेंट्स के आधार पर ये तथा कतित क्लींचिट देने की आपकी फैक्टरी काम करती है, और मैं इसलिए कह रहा हूं, ये इसलिए कहना पड़ रहा है, क्योंकि इससे पहले भी मित्रगण आपको याद होगा कि एक और क्लींचिट दी गई थी, इस क्लींचिट की फैक्टरी से एक और क्लींचिट दी गई थी, वो क्लींचिट दी गई थी, जितिंदर तोमर को, और जितिंदर तोमर ने क्या-क्या कीर्तिमान स्थापित किये हैं, ये पूरे देश ने देखा है, परन्तु मैं आपको याद दिलाना चाहता हूं, थोड़ी याददाश आमादमी पार्टी वालों की कमजोर हो जाती है, इतना भरष्टाचार किया है, इतने लोगों को बचाना है, तो कमजोर हो जाती है याददाश, मैं उस समय का आपको वाक्या याद दिलाना चाहता हूं, और दोनों ही वाक्यों में किस प्रकार से समानताएं हैं, देखे का ऐसा लग रहा है कि अर्विन केजरिवाल जितेंदर तोमर के लिए नहीं, आज सतेंदर जैन के लिए ही बोल रहे हैं, सुन कि ये तो सबसे इमानदार व्यक्ती है, इसको तो मीडिया और बाकी के लोग साजिशन फसा रहे हैं, और इसलिए मैं आप से आगरह करता हूं कि आप डोकुमेंट्स देख लीजे, ये तो पूर तरीके से इमानदार व्यक्ती है, आज यही बात वो सतेंदर जैन के लिए कह इसे दे दी, और अगर नहीं है, तो बिना देखे आपने ये क्लीन चिट क्यूं दी है, सारवजनिक पटल पर वो सारे कागस रख दीजिए, उन्होंने कहा कि सतेंदर जैन इतने इमानदार है कि उनको पद्मविभूशन मिलना चाहिए, पद्मविभूशन मिले ना मिले, पर हां आम आदमी पार्टी को घोटालो में गोल्ड मेडल तो जरूर मिलेगा, गोल्ड के कोईन्स तो है ही वैसे उनके पास, गोल्ड मेडल और कोरप्शन और घोटाला जरूर मिलेगा, ये आम आदमी पार्टी का मैं ट्रैक रेकॉर्ड भी लेकर आया हूं, जल बोड जह आम आदमी पार्टी के जो इमानदार विधायक है, इमानदारी की कमीज पहिनने वाले, वो लोक आयुक्ता से कहते हैं कि हम आपको ऐसेट्स नहीं दिखाएंगे, हम आपको ऐसेट्स डिक्लेर नहीं करेंगे, उल्टा लोकायुक्त के सामने, जब बहुत सारे केसेज उनके मं तक लोक आयुक्त को नियुक्त ही नहीं किया गया बस के भी प्रोक्योरमेंट में घोटाले करने का उपलब्दी आम आदमी पार्टी की सरकार को हासिल है और इसी लिए ये गोल्ड मेडल मिलेगा इनको घोटाले के लिए आज मैं केवल फिर से एक बार बताना चाहता हूं कि जब परदाफाश हो चुका है आम आदमी पार्टी की सरकार की तथाकतित इमानदारी का क्या अरविन केजरिवाल बताएंगे कि ऐसी क्या मजबूरी है कि वो सतेंदर जैन को आज भी बचाने का काम कर रहे हैं अभी तक उन्होंने स्मृती रानी जी द्वारा पूछे गए दस सवालों का जवाब नहीं दिया है हर बात पर डाइवर्ट करते हैं क्या 2019 का हाई कोट का आदेश जो इंडाइट करता है सतेंदर जैन को क्या उन्होंने वो देखा है क्या उन्होंने इसी प्रकार से विक्टम हुड कार्ड जितेंदर तोमर के लिए खेला था या नहीं और यदि उस समय खेला था तो आज जब वो इसी कार्ड को खेल रहे हैं तो किस आधार पर उनकी इस बात पर यकीन किया जाए कि उन्होंने सारे कागज देख लिये हैं और फिर जाकर वो क्लीन चिट दे रहे हैं और आखरी सवाल जो वेंडेटा वेंडेटा कहते हैं यदि तो कौट से आज तक आपको कोई रिलीफ नहीं मिली आप अभी भी कोट नहीं जा रहें रिलीफ लेने के लिए और यदि आप इतने ही पाक है इतने ही सत्यवान है तो सतेंदर जैन का इस्तिफा लेकर उन्हें वापस भी लिया जा सकता है अगर उनको को खोट से क्लीन से 200 भीगा जमीन खरीदी गई थी और हो सकता है कि इस पूरे भ्रष्टाचार में बहुत सारे stakeholders है और उन stakeholders के पास ये एजनसियां पहुंच जाएगी इसका डर सता रहा है और इसी लिए हो सकता है अर्विन केजरिवाल आज तक इस्तीफा लेने में नाकाम है असक्षम है और लगातार भ्रष्टाचारियों का बचाव कर रहे हैं बहुत-बहुत धन्यवाद शुक्रे आपका हेल्थ मिनिस्टर पंजाब का तो इस्तीफा तुरंत ले लिया गया वहाँ पर तो कोट की फाइंडिंग भी नहीं थी फिर भी उनका इस्तीफा ले लिया गया और उनको मंत्री पद से बाहर कर दिया गया ऐसी क्या मजबूरी है कि वो आज भी सतेंदर जैन को मंत्री बनाया रखना चाहते हैं क्या अगर वो मंत्री होंगे तो जो जांच होनी चाहिए पूर तरीके से जो फ्री एंड फैर प्रोब होना चाहिए क्या वो फ्री एंड फैर प्रोब की जा सकती है तो मैं समझता हूं कि यदि अर्विन केजरिवाद डरते नहीं है, उनको छेपानी की कोई बात नहीं है, या उनकी कोई मजबूरी नहीं है, तो उन्हें तो सतेंदर जैन का इस्तीफा बहुत पहले ले लेना चाहिए और मैं फिर से पूछा हूँ, क्या उन्होंने 2019 के हाई कोट के आदेश को दे बिना डिफलेक्ट किये, बिना डिवेट किये.